फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम चार स्टॉक को साथ में डिस्कस करने वाले हैं। हम बात करेंगे reliance industries की और साथ में हम बात करेंगे आईआरएफसी की, और हम एक कंपनी को डिस्कस करेंगे जो आपको बोनस देने जा रही है। बहुत ही शानदार कंपनी है और अच्छा बोनस देने जा रही है। एक कंपनी है जो आपको डिविडेंड देगी। तो ये चारों स्टॉक हम साथ में डिस्कस करने वाले हैं। reliance industries अब अपनी नई हाई बनाने को तैयार हो चुका है और जिस तरह से तेजी का वातावरण बना उससे एक बात तो समझ में आ रही है कि आने वाले समय बाजार की जो तेजी है उसको लीड करेगी reliance industries. बहुत शानदार यहाँ पे तेजी बन सकती है। इसके पीछे बहुत सारी वजह जिनको डिस्कस करेंगे और क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है। क्वार्टर फोर के बाद यहाँ पे बड़ा धमाका हो सकता है, तो उन सारी बातों को डिस्कस करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। साथ में Indian railway finance corporation limited यानी आईआरएफसी काफ़ी समय से बहुत ही नीचे मिल रहा है, यानी अपनी आईपीओ प्राइस से काफ़ी नीचे। तो क्या ये स्टॉक इस समय खरीदना चाहिए या फिर इसमें से बाहर निकल जाना चाहिए? जिस तरह से कंपनी की परफॉर्मेंस है वो तो बहुत ही शानदार है, कंपनी बहुत ही मजबूत प्रॉफिट मेकिंग है, लेकिन उसके बावजूद भी इसके शेयर की प्राइस नहीं बढ़ रही, तो उसके पीछे वजह क्या है, इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले reliance industries की बात कर लेते हैं। फ्राइडे को reliance industries का स्टॉक 2661 पर आ चुका है, जहां पे हमें 1% की तेजी देखने को मिली। तो काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस दिखा रहा है स्टॉक, काफ़ी समय से दौड़ रहा है। अगर हम इसकी 8 मार्च की प्राइस देखें तो सिर्फ मात्र 2235 पर स्टॉक था और आप देख लो बहुत ही कम समय में यहाँ पे स्टॉक ने ज़बरदस्त प्रदर्शन किया, यानी 20-22 दिन के अंदर स्टॉक 2200 से सीधा 2600 को पार कर गया। तो बहुत ही शानदार इसने रिटर्न दिया है। जो काफ़ी समय से स्टॉक ने परफॉर्मेंस नहीं दिखाई थी वो इसने पिछले 15-20 दिन में दिखा दी है। यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। जैसे कि आपको पता ही होगा, reliance industries ने फ्यूचर ग्रुप के जो बिग बाजार के जो रिटेल स्टोर है उनको अपने कब्जे में ले लिया है। तो जो 1500 स्टोर है टोटल, उसमें से 900 स्टोर्स के ऊपर अपना कब्जा कर लिया है reliance industries ने। और ये जो अब अपना उनका नाम भी चेंज करने जा रहे हैं, बिग बाजार की जगह पे अब रिलायंस का अपना खुद का ब्रांड होगा, उनका नाम होगा। तो यहाँ पे अब जो सबसे बड़ी बात यह है कि फ्यूचर ग्रुप ने उन्होंने लेटर लिख के इनसे कहा है कि जो भी हमारा एसेट्स है, चाहे वो हमारा स्टॉक्स हो या जो हमारी मशीनरीज है, जो हमारी वहाँ पे कोई रकम है, वो सारी चीज़ें हमें वापस लौटाएं। क्योंकि आपने स्टोर पे तो अपना कब्जा ले लिया, लेकिन उसके अंदर का जो भी मटेरियल है, जो स्टॉक्स है, जो पैसे है, जो हमारा वहाँ पे फर्नीचर है, वो सारा हमारा है, हमें लौटाना चाहिए। तो ये उन्होंने मांग रखी है। अभी इसके ऊपर रिलायंस की तरफ से कोई जवाब दिया नहीं गया, लेकिन उनका कहना है कि हमने जो स्टोर लिए ये इसीलिए लिए ताकि जो इसके लेंडर्स हैं उनको विश्वास रहे ऑलरेडी इनकी जो लीज की रकम थी वो दे नहीं पा रहे थे और अगर किराए टाइम पर नहीं दे पाएंगे तो वैसे भी वो उनके हाथ से स्टोर जाने वाले थे, इसलिए इन, इन स्टोर के ऊपर हमने कब्जा किया है। ये स्टोर अब हम इनको आगे सुचारू रूप से चला पाएंगे, क्योंकि ये इससे एक तरह से जो लैंडर्स हैं उनके अंदर विश्वास बैठेगा कि उनका जो रकम है बाकाया वो उनको मिल पाएगा। तो एक बड़ा निर्णय इसीलिए हमने लिया है। तो आने वाले समय में ये जो भी है reliance industries अपनी पकड़ मजबूत करने की कोशिश करे फ्यूचर ग्रुप के स्टोर्स के ऊपर। और रिलायंस का कारोबार भी तेज़ी से ग्रो कर रहा है। जिस तरह से रिलायंस बहुत सारे क्षेत्र में अभी एंट्री कर चुकी है, रिलायंस थर्मल पावर प्लांट का बिजनेस भी शुरू करने की कोशिश कर रही है, एक नीलामी के तहत एक थर्मल पावर प्लांट लेने की कोशिश कर रही है। टेक्सटाइल सेक्टर में अपनी मजबूती से आगे बढ़ रही है। अब इन्होंने सिंटेक्स का भी अधिग्रहण कर लिया। इससे पहले इन्होंने आप देखोगे तो आलोक इंडस्ट्रीज का अधिग्रहण किया था। इस तरह से टेक्सटाइल सेक्टर में बहुत मजबूती से आगे बढ़ रही है कंपनी, तेजी से अपने कारोबार को फैलाते जा रही है। एक तरफ आप देखोगे तो ग्रीन एनर्जी में भी इनका निवेश शुरू हो चुका है। तो कंपनी का कारोबार सिर्फ पेट्रोलियम पदार्थों का नहीं रहा है, बल्कि रिफाइनरी से छोड़ के बहुत सारे सेक्टर में कंपनी मजबूती से आगे बढ़ रही है। टेलीकॉम सेक्टर में जियो ऑलरेडी बहुत मजबूत हो चुकी है। यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 1876 इसका 52 वीक का लो है, 2751 इसका 52 वीक हाई है। फिलहाल स्टॉक 26.5, 2655 पर है, तो बिल्कुल अपनी हाई बनाने को नया तैयार है। यहाँ पे आपको निवेश करना चाहिए। कंपनी अपना क्वार्टर फोर का रिजल्ट भी जल्दी ही पेश करने वाली है और इसके लिए कंपनी ने अपनी जो ट्रेडिंग विंडो इनसाइड ट्रेडिंग के लिए बंद कर दी है, क्योंकि यहाँ पे रिजल्ट क्वार्टर फोर का लगभग तैयार हो चुका है। इसके सारे आंकड़े कंपनी से संबंधित लोगों को पता चल जाती है, यानी इसमें रिजल्ट में क्या पॉजिटिव बात है, क्या निगेटिव बात है, उसका कुछ मिसयूज भी कर सकते हैं और इसीलिए इनसाइड ट्रेडिंग को रोका गया है। और कंपनी से संबंधित लोग, चाहे उनके स्टाफ्स हो या फिर उनके एम्प्लॉय एम्प्लॉयज़ है या फिर उनके प्रमोटर ग्रुप से कोई है, कोई भी अब ट्रेडिंग नहीं कर पाएगा। वो ट्रेडिंग तभी खुलेगी जब एक बार रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा उसके 48 घंटे के बाद। तो फिलहाल ट्रेडिंग रोकी गई है। अब जल्द हमें क्वार्टर फोर का रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर हम इनके क्वार्टर थ्री के आंकड़े देखें तो बहुत ही शानदार निकल कर आया था। रेवेन्यू 1.85 लाख करोड़ रुपीज़ निकल कर आया था, जहाँ पे 56.99% की हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली थी। नेट इनकम 18.55 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ थी, जहाँ पे 41.58% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली थी। डायलूटेड ईपीएस 27.76 था, जहाँ पे 39.29% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। नेट प्रॉफिट मार्जिन 10.03% रहा, जहाँ पे 9.8% की गिरावट देखने को मिली। तो ओवरऑल प्रॉफिट में थोड़ी सी कमी थी, लेकिन रिवेन्यू और इनकम में अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई और इस बार आंकड़े उससे भी शानदार हो सकते हैं। यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि कम्युनिटी सेंटिमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ है, 100% बाय की कॉल है। एक बार इसके पिवोट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 2630 पर फर्स्ट सपोर्ट है। ये सपोर्ट अगर टूटा तो 2604 की प्राइस देखने को मिल सकती है। तीसरा सपोर्ट 2587 का है। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहे हैं 2673 का फर्स्ट टारगेट है, इसको ब्रेक किया तो फिर 2690 तक की ये स्टॉक जा सकता है। तीसरा जो टारगेट निकल के आ रहा है वो 2716 का है। तो बिल्कुल स्टॉक अपनी नई हाई बनाने को तैयार हो चुका है और यही मौका जब आपको इसमें इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए। काफ़ी अच्छा लग रहा है reliance industries इस लेवल पे और आने वाले समय में यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त तेजी बन सकती है। फ्रेंड्स, अब हम चलेंगे Indian railway finance corporation limited की तरफ, यानी IRFC की तरफ।
फ्राइडे को देखें तो 21.55 स्टॉक था, जहाँ पे 0.47 परसेंट की हमें तेज़ी देखने को मिली। तो मामूली सी तेज़ी थी, लेकिन स्टॉक फिलहाल बहुत मजबूत लग रहा है इस लेवल पे, क्योंकि 20 से नीचे जाने की इसकी संभावना मुझे काफ़ी कम लगती है। इसकी परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो 20.80 52 वीक का लो है, 26.45 52 वीक का हाई है। फिलहाल स्टॉक 21.50 पे अपने आईपीओ प्राइस से लगभग चार रुपये नीचे मिल रहा है। लगातार कंपनी आपको डिविडेंड भी देती है, कंपनी बहुत मजबूत है और यहाँ पे वॉल्यूम भी अब बढ़ने लगा है। अगर इसके वॉल्यूम का एनालिसिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका 87 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 99 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था, लेकिन गुरुवार को वन करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, फ्राइडे को भी वन करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो वॉल्यूम में बढ़ोतरी का मतलब ये है कि काफ़ी अच्छी खरीदारी शुरू हो चुकी है एफआई की तरफ से। उनको लगता है कि अभी स्टॉक दौड़ेगा। जिस तरह से reliance industries पिछले एक डेढ़ साल से बिल्कुल नहीं दौड़ा था, इस बार दौड़ना शुरू किया। आपने आईटीसी में देखा होगा पिछले दो साल से आईटीसी बिल्कुल नहीं दौड़ा था, लेकिन इस तेजी में वो भी दौड़ने लगा है। तो बिल्कुल reliance industries आईटीसी के जैसे अब इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन भी इस बार दौड़ सकता है और इसीलिए यहाँ पे एफआई और बड़े फंड हाउस की खरीदारी शुरू हो गई। तो ऐसे में आपको भी इस मौके पे फ़ायदा उठा के इसमें निवेश कर लेना चाहिए। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसकी एक महीने की परफॉर्मेंस हम देखें तो 21.20 की प्राइस थी सात मार्च को और इसने जो हाई बनाई थी अपनी वो 22.85 की थी। फिलहाल स्टॉक अपने ऊपरी लेवल से करीब एक रुपये नीचे आपको मिल रहा है। यहाँ पे आपको खरीदारी कर लेनी चाहिए। अब कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट की तैयारी कर ली है और कंपनी ने इसके लिए अपनी विंडो क्लोज कर दिया इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए। अब यहाँ पे कंपनी से संबंधित जो भी लोग हो, चाहे उनके एम्प्लॉयज़ हो, स्टाफ मेंबर कोई भी हो या फिर प्रमोटर बोर्ड मेंबर हो, कोई भी अब ट्रेडिंग नहीं कर पाएगा। सबके लिए ट्रेडिंग को रोक दिया गया है और इसके लिए सेबी ने ऑलरेडी लॉ बनाया था इनसाइडर ट्रेडिंग को रोकने के लिए और ये अब ट्रेडिंग तभी खुलेगी जब ये रिजल्ट पेश करेंगे। उसके 48 घंटे के बाद में फिर ट्रेडिंग नॉर्मल हो जाएगी। तो फिलहाल ट्रेडिंग रोक दी गई है आईआरएफसी की कि इस समय आईआरएफसी में यह निवेश करना चाहिए। काफ़ी मुझे मजबूत लग रहा है। अगर हम इसके बात करें क्वार्टर थ्री के आंकड़े तो बहुत ही शानदार निकल कर आए थे। रेवेन्यू 1.61 थाउजेंड करोड़ रुपीस था, जहाँ पे 53.9 परसेंट की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें बढ़त देखने को मिली। नेट इनकम 1.59 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ की है, जहाँ पे 52.27 परसेंट की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। डायलूटेड ईपीएस 1.22 है, जहाँ पे 38.64 परसेंट की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। तो ओवरऑल बहुत ही शानदार रिजल्ट पेश किया था। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि नेट प्रॉफिट मार्जिन में कुछ कमी थी, 99.26 परसेंट है, जहाँ पे 1.06 परसेंट की गिरावट देखने को मिली। तो ओवरऑल बहुत ही रिजल्ट बेहतरीन था और इस बार क्वार्टर फोर का रिजल्ट उससे भी शानदार हो सकता है। तो रिजल्ट के बाद यहाँ पे बिल्कुल तेजी आएगी। और अगर यहाँ पे अगर आप सुरक्षित निवेश चाहते हो, बाजार में अगर गिरावट में भी आपका निवेश बचे तो आईआरएफसी उसके लिए सबसे बढ़िया उदाहरण है, क्योंकि यहाँ पे गिरावट की संभावना बहुत कम है। और इसके लिए उदाहरण के लिए आप यहाँ पे पिवट लेवल चेक कर सकते हैं। अगर यहाँ से गिरावट होती है तो 21.73 पर फर्स्ट सपोर्ट है, यह सपोर्ट टूटा तो फिर 21.37 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा सपोर्ट 20.68 का है, तो बिल्कुल 20 के नीचे जाने की कोई संभावना स्टॉक की नहीं है। पॉजिटिव अगर माहौल बना तो 2.78 का फर्स्ट टारगेट है, इसको ब्रेक करते ही 23.47 तक प्राइस जा सकती है। तीसरा 23.83 का टारगेट निकल के आ रहा है, तो पॉजिटिव माहौल में ये बिल्कुल ऊपर जाएगा। और इस बार आप ध्यान रखें, जिस तरह से पुराने वो स्टॉक जो बिल्कुल नहीं दौड़े थे इस बार दौड़ रहे हैं, चाहे reliance industries हो चाहे आईटीसी हो, तो बिल्कुल आईआरएफसी भी दौड़ेगा और जैसे ही दौड़ना शुरू होगा तो आपका निवेश कई गुना बढ़ सकता है। यहाँ पे सबसे बड़ी जो टेंशन है, लोगों को एक तरह से भ्रमित किया जाता है कि यहाँ पे ओएफएस जब भी आएगा बहुत बड़ी गिरावट हो जाएगी, ऐसी कोई संभावना नहीं है। ये काफ़ी फेयर वैल्यू पे स्टॉक मिल रहा है, अपनी बुक वैल्यू से काफ़ी नीचे है। और सबसे बड़ी बात है, कंपनी जिस तरह से बिजनेस करे उसके आइडिया के हिसाब से यहाँ पे एनपीए बनने की कोई संभावना नहीं है, क्योंकि ये फंड हिंदुस्तान और बाहर की बड़ी फाइनेंशियल फर्मों से लेते हैं और फिर रेलवे को प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे इनका जो बिजनेस मॉडल है बहुत ही शानदार है और इसीलिए ये कंपनी का कोई भी पैसा डूबने की कोई संभावना नहीं। तो यहाँ पे आपको निवेश करना चाहिए, आने वाले समय ये आपको मालामाल कर देगा स्टॉक। फ्रेंड्स, अब अगर आप बोनस के लिए इंटरेस्टेड है तो आपको विक्रम थर्मो में निवेश करना चाहिए। कंपनी ने अपने निर्णय में कहा है कि वो फोर वन के रेशियो में आपको बोनस देने जा रही है, यानी अगर आपके पास एक शेयर है तो आपको उसके बदले में चार शेयर मिलने वाले हैं। इसका मतलब आपके टोटल पाँच शेयर हो जाएंगे। तो अगर आपके पास दस शेयर है तो आप समझ लो आप पचास शेयर के मालिक बन जाओगे। तो इनकी अनाउंसमेंट डेट है एक अप्रैल, यानी कल ही इन्होंने अनाउंसमेंट की है। अभी इनकी रिकॉर्ड डेट अभी आई नहीं है, तो अब आप इसमें निवेश कर सकते हैं। काफ़ी मजबूत कंपनी है और बहुत ही शानदार बोनस देने जा रही है, यानी आपके एक शेयर के बदले पाँच शेयर होने वाले हैं। इसकी प्राइस देखें तो फ्रेंड्स यहाँ पे 221 की प्राइस हमें देखने को मिली और जहाँ पे 13% की शानदार तेज़ी देखने को मिली। तो बहुत ही शानदार इसने रिटर्न दिया है। तो फ्रेंड्स, जैसे ही बोनस की न्यूज़ निकल कर आई तो अब बहुत ही शानदार हमें तेज़ी देखने को मिली है फ्राइडे के दिन, यानी करीब 13% से ऊपर की तेज़ी। तो बिल्कुल इस समय मौका आप निवेश करें, आने वाले समय ये स्टॉक आपको मालामाल कर सकता है। इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें तो 15 मार्च को ये मात्र 160 पर था स्टॉक, तो काफ़ी अच्छा दौड़ा है। अब हम चलेंगे उस कंपनी की तरफ जो आपको डिविडेंड देने जा रही है। फ्रेंड्स, अगर आप डिविडेंड लेना चाहते हो तो आपको edelweiss फाइनेंशियल सर्विस में निवेश करना चाहिए। ये एक स्टॉक ब्रोकिंग फर्म है और यहाँ पे कंपनी आपको डिविडेंड देने जा रही है। कंपनी आपको 145% का डिविडेंड देगी, यानी पर शेयर आपको 1.45 का डिविडेंड मिलने वाला है। और फिलहाल edelweiss की प्राइस देखें तो फ्राइडे को 58.80 पर स्टॉक था, जहाँ पे 0.17% की हमें तेज़ी देखने को मिली। तो काफ़ी मजबूत कंपनी है और स्टॉक ब्रोकिंग फर्म बहुत ही मजबूत है, ये इनका अच्छा खासा नाम है, फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करती है। तो आप अपने हिसाब से निर्णय ले सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.